ये तस्वीर ओरैया की है। वर्दी में दिख रही ये महिला IPS charu nigam है, जिन्हें बुजुर्ग महिलाएं गले से लगाकर आशीर्वाद दे रही हैं, रो रही हैं। कोई कह रहा है कि बिटिया मत जाओ, तो कोई उनके कामों की तारीफ करते नहीं थक रहा है। अपराधियों के सामने पत्थर दिल दिखने वाली चारू निगम इस प्रेम से इतना अभिभूत हो जाती हैं कि उनकी आंखों से आंसू छलकने लगते हैं। वो उन्हें अपना नंबर देती हैं, मदद का भरोसा देती हैं, एक बुजुर्ग महिला के आगे हाथ जोड़ती हैं तो वहीं एक बुजुर्ग उन्हें पिता की तरह माथे पर हाथ रखकर आशीर्वाद देता है। ऐसा लगता है कि मानो चारू निगम की एसपी पद से नहीं बल्कि बिटिया की तरह जिले से विदाई हो रही है और उनके लिए मां बाप की तरह जिले भर के बुजुर्ग रो रहे हैं। ये जो लोग आपको दिख रहे हैं ये सभी वृद्धाश्रम के हैं। इनका साथ अपनों ने तो छोड़ दिया, लेकिन एसपी चारू निगम ने इनके लिए ऐसी व्यवस्था बनवाई कि वो सभी चारू निगम की विदाई की बात सुनकर भाव विभोर उठे। औरैया के एसपी चारू की नई पोस्टिंग अब गाजियाबाद पीएसी में हुई है, लेकिन गाजियाबाद में ज्वाइन करने से पहले चारू निगम के लिए जगह जगह विदाई कार्यक्रम आयोजित किए गए और उन विदाई कार्यक्रम में हर किसी की बस दो ही मांग थी। पहली, चारू निगम हमारे यहां से ना जाएं, और दूसरा, इनका तबादला होता भी है तो हमें चारू निगम की तरह ही दूसरा एसपी चाहिए जो बिना बोले बातों को समझ जाए, महिलाओं को इंसाफ दिलवाने के लिए खुद अपराधियों से भिड़ जाए। अपने 26 महीने के कार्यकाल में इस लेडी सिंघम ने तीन दोषियों को सबसे सख्त सजा दिलवाई, जिसके बाद से इलाके के लोग इनके काल हो गए हैं। जिस औरैया में कभी कानून व्यवस्था को संभालने में बड़े बड़े अधिकारियों के पसीने छूट जाते थे, वहां चारू निगम के ज्वाइन करते ही अपराधियों के पसीने छूटने लगे हैं। कौन है चारू निगम? आगरा की रहने वाली चारू निगम ने आईआईटी से बीटेक किया। पिता के कहने पर यूपीएससी की तैयारी की। साल 2013 में आईपीएस रैंक मिला। पहली पोस्टिंग झांसी में मिली। खनन माफियाओं पर शिकंजा कस लेडी सिंघम बनी। गोरखपुर में पोस्टिंग मिली तो वहां बीजेपी विधायक से ऐसी बहस हुई कि आंखों से आंसू आ गए, लेकिन हार नहीं मानी। लोगों के लिए काम करने का इनका जुनून ऐसा है कि गांव में चौपाल लगाकर लोगों की समस्याएं सुनती हैं। एक बार सड़क दुर्घटना में एक बच्चा घायल हुआ तो खुद ही उसे गोद में लेकर दौड़ने लगी। आम लोगों में जहां पर इनकी छवि हमदर्द और मददगार ऑफिसर की है, तो वहीं खनन माफिया, शराब माफिया और तमाम तरह के अपराधी जो समाज के दुश्मन हैं, वो इनका नाम सुनते ही डर जाते हैं। 26 जून 2022 को जब चारू निगम ने और एसपी की कमान संभाली तो कई बड़ी घटनाएं चुनौती के रूप में सामने आई, जिनमें सबसे ज्यादा अयाना थाना क्षेत्र में मासूम के साथ हुई घटना को लेकर पुलिस पर सवाल उठे। लेकिन चारू निगम ने न सिर्फ आरोपियों को पकड़ा बल्कि तीन महीने के भीतर ही उन्हें कोर्ट से दोषी साबित करवाया, फांसी की सजा दिलवाई। हालांकि इनके कार्यकाल में मंगेश यादव की तरह एक आरोपी के खिलाफ चलाए गए ऑपरेशन को लेकर भी सवाल उठे, पर विदाई की जो तस्वीर सामने आई वो साफ बयां करती है कि हर जिले में ऐसी एसपी हो तो महिला हो या फिर पुरुष, किसी को न्याय मिलने में वक्त नहीं लगेगा। एक तरफ kolkata case में जहां पर एक महीने के बाद अब तक यह नहीं पता चल पाया कि आरोपी कितने थे, तो वहीं चारू निगम ने नब्बे दिन के भीतर बिटिया को न सिर्फ इंसाफ दिलवाया बल्कि समाज में पुलिस के प्रति विश्वास भी पैदा किया। इस लेडी सिंघम को एक सैल्यूट तो बनता है।